अब आपको हम एक कंपैरिजन कराते हैं, ठीक है। आप बताओ, अगर मैं आपसे ये पूछूं कि ट्रॉपिकल डेसिडुअस फॉरेस्ट और Tropical Rain forest में कहां स्पीसीज डाइवर्सिटी ज्यादा और कहां स्पीसीज डाइवर्सिटी कम, तो आप क्या बोलोगे? सभी लोग बोलो अपना अपना जवाब, कहां स्पीसीज डाइवर्सिटी ज्यादा आपके ख्याल से?
Tropical rain forest.
Tropical rain forest.
चलो यहाँ ज्यादा और यहाँ कम। लेकिन अब मैं आपको एक फैक्ट बताता हूँ। फैक्ट क्या बताता हूँ, एक कंपैरिजन आपको करा रहा हूँ, आप खुद कंपेयर कर लोगे, फिर आपको डाउट होने लगेगा कि Tropical Rain forest में ज्यादा नहीं होना चाहिए। बता रहा हूँ, मैं मिट्टी बना रहा हूँ दो जगह की, एक जगह ये लो मिट्टी बनाया मैंने, कहाँ का? ट्रॉपिकल डेसिडुअस का, उसके नीचे बना रहा हूँ तो ट्रॉपिकल डेसिडुअस का मिट्टी है, ठीक है लो। और एक जगह का मिट्टी बना रहा हूँ, कहाँ का? Tropical Rain forest का मिट्टी बना रहा हूँ, ठीक है। अब समझ, इसमें दो टाइप का सॉइल है, ये ऊपर वाला टॉप सॉइल कहलाता है, ठीक है साहब, और नीचे वाला सब सॉइल कहलाता है। बात हो चुकी है सॉइल में, हेलो, बात हो चुकी है सॉइल में, टॉप सॉइल, नीचे वाला सब सॉइल, ठीक। अब मैं आपको कह रहा हूं कि ये प्लांट ग्रो कर रहे हैं, ठीक है, प्लांट ग्रो कर रहे हैं। और अब मैं आपको बता दूं, प्लांट के रूट टॉप सॉइल तक ही रहते हैं, ठीक है। प्लांट के रूट, ट्री के रूट, जो भी है सबके रूट टॉप सॉइल तक ही रहता है, ठीक है, ये ऐसा। अब मैं कह रहा हूं कि बारिश हो रहा है, ये बादल है, बादल है, ये बारिश हो रहा है, बारिश हो रहा है, ठीक है, बारिश हो रहा है। अब मैं आपको बता रहा हूं कि देखो, आपको पता है जब सॉइल का फॉर्मेशन होता है तो उसमें मिनरल्स होता है, मिनरल्स, और टॉप सॉइल में मिनरल्स कहां से आया? डिकम्पोजिशन से, याद आया मिनरल्स। तो ये देखो मैंने मिनरल्स दिखाया, ये मिनरल्स, ये मिनरल्स, टॉप सॉइल में मिनरल्स दिखा रहा हूं मैं, ये मिनरल्स, ये minerals, mineral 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 mineral, okay. क्या देखो, ये मिनरल, ये मिनरल, ये मिनरल। अब आप एक बात गौर करो, आपको अगर डायग्राम देखना आता होगा तो कुछ बच्चे डायग्राम से ही मेरी भावनाओं को समझ चुके होंगे मैं क्या बोलने वाला हूं। आप, आप गौर करो, यहां पर रेनफॉल लेस, यहां पर रेनफॉल मोर। अगर ऐसा है तो बताना, यहां पे लीचिंग, यहां पे लीचिंग, रिभा ज्यादा या कम? रिभा
यहाँ कम, यहाँ कम होगा।
कम। यहां पे लीचिंग, ज़्यादा। ठीक? अब बताना अभिषेक तो इस बेसिस पे तो इस बेसिस पे तो यहाँ के टॉप सॉइल में मिनरल ज़्यादा या कम?
ज्यादा।
ज़्यादा, मोर मिनरल। और यहाँ के टॉप सॉइल में
कम।
लेस मिनरल। ठीक है साहब? अब आप सोचो, जहाँ मिनरल ज़्यादा तो वहाँ तो प्लांट ज़्यादा ना ग्रो करना चाहिए जी। तो स्पीसीज डाइवर्सिटी तो ज़्यादा ना होना चाहिए। समझ में अब आया डाउट? जहाँ टॉप सॉइल में मिनरल कम है तो वहाँ तो प्लांट प्लांट कम ना ग्रो करना चाहिए, तो वहाँ तो स्पीसीज डाइवर्सिटी कम ना होना चाहिए। इवन आप दावे के साथ कहते हो पूरे दुनिया का स्पीसीज डाइवर्सिटी सबसे ज़्यादा Tropical Rain forest में, पूरे अर्थ का सबसे ज़्यादा। डाउट आया अब? अरे आप डाउट क्वेश्चन समझ पा रहे हो? क्वेश्चन क्या है? कितने लोग समझ गए?
यस सर
क्या कोई रीजन दे सकता है इसका?
सर तो न्यूट्रिएंट ज़्यादा है तो कोई एक ही स्पीसीज का अपन मान लेते हैं तो उसका नंबर बढ़ेगा। स्पीसीज डाइवर्सिटी थोड़ी बढ़ेगा।
स्पीसीज डाइवर्सिटी स्पीसीज डाइवर्सिटी में तो आप टाइप ऑफ़ स्पीसीज देखते हो ना, टाइप ऑफ़ स्पीसीज की बात हो रही है। या इवेननेस भी देखोगे, ऑर्डरनेस भी देखोगे, तो आप टाइप ऑफ़ स्पीसीज तो थोड़ी थोड़ी ना भूल जाओगे। अच्छा एक बात, जहाँ मिनरल ज़्यादा होती है उसको बोलते हैं यूट्रॉफिक, यूट्रॉफिक सॉइल, मतलब मिनरल ज़्यादा है। जहाँ कम होती है उसको बोलते हैं ओलिगोट्रॉफिक सॉइल। तो जो ओलिगो ओलिगोट्रॉफिक सॉइल है उसमें तो मिनरल कम है, तो प्लांट तो वहाँ कम ग्रो करना चाहिए था। दिमाग लगाओ, कोई भी पढ़ा चुके हैं पहले, चलो हिंट मारते हैं। मैंने आपको म्यूचुअलिज्म में कुछ पढ़ाया था एडेप्टेशन के नाम पर। <clears throat> म्यूचुअलिज्म, म्यूचुअलिज्म
सर यहाँ न्यूट्रिएंट सिर्फ ज़्यादा है ना इन्वायरमेंटल फैक्टर तो है।
ठीक है, रेनफॉल ज़्यादा तो रेन रेनफॉल इन्वायरमेंटल फेवरेबल कैसे होगा?
इन्वायरमेंट फेवरेबल।
वो तो उल्टे प्लांट के लिए अनफेवरेबल साबित हो रहा है। प्लांट जो वाटर एब्जॉर्ब कर लेगा, ठीक है, वाटर ज़्यादा है, मिनरल कहाँ से आएगा? मिनरल जब नहीं रहेगा तो वाटर का क्या करोगे?
सर लैंडस्लाइड की वजह से तो नहीं हो सकता?
उससे कुछ नहीं होगा। और आपको बताऊँ, ये इकोलॉजी का बहुत बढ़िया सवाल है, ये आप आगे ज़िंदगी भर इकोलॉजी पढ़ोगे, ये ये सवाल पीछा नहीं छोड़ता है। अब मैं आपको बताता हूँ, ठीक है, इसका कारण है adaptation. Adaptation in tropical rain forest. In plants के पास अपना एक खास एडेप्टेशन, अपना एक खास एडेप्टेशन, और ये एडेप्टेशन क्या है सुनना ध्यान से, माइकोराइजा। कुछ याद आया? अरे हायर प्लांट की रूट में आ रहे हैं, आ रहे हैं, आ रहे हैं, हायर प्लांट की रूट में, एक मिनट रुक जाओ।
हायर प्लांट की रूट में आप जानते हैं कि वहाँ कुछ फंजाई ग्रो कर जाते हैं। जैसे मान लो कि रूट है, देखो ये रूट है भैया, सिंपली रूट है भाई, टॉप सॉइल तक ही है, लेकिन वहाँ पर ये फंजाई उसके साथ, आपको मैं बताऊँगा ये बात मिनरल न्यूट्रिशन में भी पढ़ाऊँगा, ये फंजाई उसके साथ एसोसिएशन बना लिया और जो मिनरल नीचे भी चला गया ना नीचे, उसको एब्जॉर्ब किया। अरे यार ये क्या हो रहा है आज, हाँ जो मिनरल नीचे चला गया उसको भी एब्जॉर्ब किया और एब्जॉर्ब करके प्लांट को दे दिया। यही ना प्रॉब्लम था, मिनरल का ना प्रॉब्लम था, बाकी सब तो ठीक है ना। टेम्परेचर फेवर में है, सोलर रेडिएशन फेवर में है, रेनफॉल फेवर में है, प्रॉब्लम तो मिनरल का ही था ना। During the course of evolution tropical rain forest के प्लांट के रूट के साथ माइकोराइजा सबसे ज्यादा इवॉल्व हुए, सबसे ज्यादा बोल रहा हूं, इसका मतलब ये नहीं कि यहाँ माइकोराइजा नहीं है, यहाँ पे भी माइकोराइजा है, लेकिन यहाँ माइकोराइजा सबसे ज्यादा है, maximum number in tropical rain forest. तो इससे इसका ये जो समस्या थी ओलिगोट्रॉफिक सॉइल की जो समस्या थी, ये तो समस्या समाधान हो गई। तो अगर आपसे कोई क्वेश्चन ऐसे पूछे जैसे मैंने अभी आपसे पूछा कि ट्रॉपिकल डेसिडुअस में तो eutrophic soil, tropical rain forest में ओलिगोट्रॉफिक सॉइल, फिर भी कहते हैं कि Tropical Rain forest में स्पीशीज डाइवर्सिटी ज्यादा, तो how is it possible? तो आप बोलोगे due to special adaptation in the higher plants of the tropical rain forest and that is mycorrhiza for mineral absorption. ये तो हुआ इस तरीके से। अब मैं आपको बताता हूं इकोलॉजिस्ट या इवोल्यूशनरिस्ट तीन हाइपोथेसिस देते हैं कि Tropical Rain forest में क्यों स्पीशीज डाइवर्सिटी पूरे दुनिया में सबसे ज्यादा है, पूरे दुनिया में सबसे ज्यादा Tropical Rain forest में। इसका कारण क्या है? इसका तीन कारण है और यह हाइपोथेटिकल रीजन है। तो मैं आपको तीन हाइपोथेसिस बता रहा हूं। हाइपोथेसिस, हाइपोथेसिस किस बात के लिए है कि Tropical Rain forest में मैक्सिमम स्पीशीज डाइवर्सिटी का हाइपोथेसिस। तीन हाइपोथेसिस है। सबसे पहला है लॉन्ग इवोल्यूशनरी टाइम। मैं आपको एक बात बताता हूं, जब अर्थ का फॉर्मेशन हुआ तो सबसे पहले लिविंग ऑर्गेनिज्म समंदर में आए, बात आप भी जान रहे हो। फिर उसके बाद जब टर्रेस्ट्रियल पे आया तो टर्रेस्ट्रियल पे ट्रॉपिकल मतलब इक्वेटर पे आया, इक्वेटर पे, इक्वेटर पर से लाइफ टर्रेस्ट्रियल स्टार्ट हुई और उसके बाद फिर ऊपर उधर नॉर्थ साउथ या पहाड़ों पर धीरे धीरे गया लाइफ, एक्सपांड हुआ लाइफ। कहते हैं कि ऑर्गेनिक इवोल्यूशन एक्सपांड हो गया, कहानी सुनाएँगे इवोल्यूशन पे भी। तो अगर ऐसा है कि सबसे पहले इवोल्यूशन हुआ, स्टार्ट हुआ है कहां?
इसमें इक्वेटर पे Tropical Rain forest में तो मुझे बताओ, अगर सबसे पहले वहाँ लिविंग ऑर्गेनिज्म आए हैं तो वो अपना नंबर भी बढ़ाते जा रहे होंगे, यस और नो, नंबर बढ़ा रहे होंगे। अब मुझे बताओ, अगर सेम स्पीसीज के बीच में नंबर बढ़ेगा तो इंटर स्पेसिफिक कंपटीशन पहले बढ़ेगा, यस और नो, यस और नो। अगर इंटर स्पेसिफिक कंपटीशन बढ़ेगा तो ऑप्शन क्या है कि कुछ तो मरेंगे कटेंगे या नहीं, तो ये हो जाए नीचे का स्पेशलाइजेशन हो जाए, बातें हो चुकी है, नीचे स्पेशलाइजेशन बढ़ेगा, कोई अलग काम, कोई अलग काम, कोई अलग काम, तो उसी सेम स्पीसीज के मेंबर कोई अलग स्पीसीज बन जाएँगे, कोई अलग, कोई अलग, कोई थलग, ओवरऑल स्पीसीज Diversity बढ़ेगा। ऐसा हर जगह हो रहा है जहाँ जहाँ लाइफ है, लेकिन जहाँ लाइफ सबसे पहले आया है वहाँ तो ये तब से हो रहा है ना, जहाँ लाइफ सबसे पहले आया है वहाँ तो ये तब से ही हो रहा है ना। और ये इसलिए कहते हैं, एनसीईआरटी में लिखा है, इकोलॉजी में भी और इवोल्यूशन में भी, speciation is the function of time, speciation is the function of time. जितना ज्यादा समय स्पेसिएशन उतना ज्यादा। आप देखना जब स्टाफ 10 स्टाफ एक ही ऑफिस में वर्क करेंगे, स्टार्टिंग में तो खूब एकदम तालमेल दिखता है उन सब में, खूब तालमेल दिखेगा एकदम, लेकिन साल भर तक में सब में फूट डल जाता है, तब मालिक को काम बांटना पड़ता है। देखो ऐसा समय के साथ यह हुआ है। और जो नया ऑफिस है वहाँ पे देखना आप मल्टी वर्किंग स्टाफ मिलेंगे आपको, एक ही स्टाफ मालिक का कारो धो देता है, काउंटरों पे बैठ जाता है। लेकिन जो पुराना ऑफिस है आप गौर करना, वहाँ पे कार धोने वाला फिक्स है और ऑफिस में बैठने वाला फिक्स है, समझ रहे हो? Speciation is the function of time. और Tropical Rain forest सबसे पुराना इवोल्यूशनरी हैबिटेट है, इकोलॉजिकल हैबिटेट है, सबसे पुराना हैबिटेट। तो वहाँ पे कंपटीशन सबसे ज्यादा लगा है स्टार्टिंग से लेके अब तक, नीचे का स्पेशलाइजेशन सबसे ज्यादा हुआ है, इसलिए ओवरऑल स्पीसीज Diversity वहाँ पे सबसे ज्यादा है। एक तो कारण ये बताते हैं इवोल्यूशन वाले, दूसरा कारण सुनो, दूसरा कारण ये इकोलॉजी वाले बताते हैं, ये बताते हैं लेस सीजनल वेरिएशन, जहाँ बदलाव कम हो। जैसे मान लो कि कोई ऑफिस है, वहाँ पे मालिक रोजे नियम चेंज करता है, ए कल से सब शर्ट पहन के नहीं आएगा, टी शर्ट पहन के आएगा, बोले कल से सब टी शर्ट पहन के नहीं आएगा, शर्ट पहन के आएगा, ए, कल से सब टोपी पहन के आएगा, ए, कल से टोपी कोई नहीं पहनेगा। बताओ ऐसा ऑफिस में कोई, कोई स्टाफ काम करना चाहेगा? परेशानी होता है कि नहीं होता है? कोई ऐसा ऑफिस जो साल में एक ही बार नियम चेंज करता है, जो नियम एक बार बन गया बन गया, साल में एक बार या छह महीना में एक बार जो नियम चेंज करना होगा कर देंगे।
तो ऐसे जगह लोग ज़्यादा पसंद करता है कि यहाँ जाके जॉब करें, वहाँ परेशानी कम है। यही हाल है Tropical Rain forest का। मैंने आपको पहले कह दिया, यहाँ सीजनल ऑलमोस्ट कांस्टेंट है। अभी मैंने समझाया था कारण। सीजनल इक्वेटर पे है ना? सीजनल ऑलमोस्ट कांस्टेंट है, सीज़न में वेरिएशन कम है। और इसी वजह से हर प्लांट चाहता है कि हम इसी जगह ग्रो करें। जो भी सीड गिरता है, जो भी स्पोर आता है, आराम से ग्रो करता है और एडेप्टेशन की कोई ज़रूरत नहीं है। चेंजेज ही कम है। और अगर ऐसा है तो वहाँ जो एनिमल आएगा, उसको भी नया एडेप्टेशन की ज़रूरत नहीं है। नया एडेप्टेशन की ज़रूरत नहीं है। पहली बार तो एडेप्ट करना पड़ेगा ना उस एरिया में। नया एडेप्टेशन की कम ज़रूरत पड़ेगी। आराम से सर्वाइव करते हैं। ये कारण बताता है इकोलॉजी वाले। नेक्स्ट इकोलॉजी वाले एक और कारण बताते हैं। More solar radiation and more rainfall अभी बताया आपको। इक्वेटर पे सन डायरेक्ट गिरती है। अच्छा खासा टेम्परेचर है। कोई दिक्कत की बात नहीं है। रेनफॉल भी मस्त। अगर ऐसा है तो वहाँ की प्लांट स्पीसीज के लिए प्रोडक्टिविटी अच्छा। और अगर अच्छा तो स्पीसीज डाइवर्सिटी अच्छा। प्लांट ज़्यादा तो एनिमल ज़्यादा तो माइक्रोब्स ज़्यादा। ओवरऑल ये तीन कारण इस बात के सपोर्ट में है कि Tropical Rain forest में पूरे दुनिया में सबसे ज़्यादा डाइवर्सिटी क्यों? और अगर आपसे कोई ऐसे कंपेयर करके पूछ ले, क्या इसी में से एक कारण आप ये भी जोड़ सकते हो? माइकोराइजा जोड़ सकते हो क्या? हाँ जोड़ने को तो जोड़ सकते हो, लेकिन आपकी एनसीईआरटी में केवल यही तीन डिस्कशन है, आप हाइपोथेसिस में यही तीन सोचोगे। और माइकोराइजा तब सोचोगे जब कंपेयर हम करने लगे ट्रॉपिकल डेसिडुअस और Tropical Rain forest के सॉइल, टॉप सॉइल का स्पीसीज डाइवर्सिटी के साथ। यहाँ तक बात क्लियर है? This is all about species diversity in tropical rain forest. चूँकि बात बायोम की आई थी, ये दोनों बायोम है, कंपेयर हुआ तो बात यहाँ तक पहुँच गई। और अगर बात यहाँ तक पहुँची है स्पीसीज डाइवर्सिटी तक, तो बात दूर तक जाएगी। अब हम स्पीसीज एरिया रिलेशनशिप भी पढ़ ही लेंगे, और आज समय हो गया है, कल हम स्पीसीज एरिया रिलेशनशिप भी पढ़ ही लेंगे। ठीक, चलिए, अगर यहाँ तक किसी को कोई डाउट है तो बोलिए। Atiq, any doubt?
No sir.
Abhishek,
No sir.
Riva?
No sir.
चलिए, ये देखिए नोट्स में कहाँ लिखा है, इसी चैप्टर में लिखा है, बायोम में ही नोट्स। ये देखो भैया, सारी बातें लिख रखा मैंने, एकदम डायग्रामेटिक समझा दिया है। ये देखो वो डायग्राम, अरे कहाँ गया जी, ये रहा, ये रहा। Soil comparison between temperate deciduous forest and tropical deciduous forest, और उसके साथ वहाँ का स्पीसीज डाइवर्सिटी कंपैरिजन देख लो, सारी बातें लिखी है आपको, सारी बातें मिल जाएगी यहाँ पे, माइकोराइजा वगैरह सब कुछ। और वो तीन हाइपोथेसिस जो एनसीईआरटी में दे रखा है, पहला देख लो, long evolutionary time and undisturbed environment. दूसरा यहाँ आ जाओ, दूसरा वो सब पूरा पढ़ लेना आपको, मैंने सब समझा दिया है, ठीक है। दूसरा लेस सीजनल वेरिएशन, और चौथा more solar radiation and rainfall. ये हाइपोथेसिस है। और ये हाइपोथेसिस, अब देखो इसमें सबसे इंपॉर्टेंट तगड़ा हाइपोथेसिस कौन है पता है? सबसे तगड़ा हाइपोथेसिस ये है। अगर आपसे कोई पूछे, ये एकदम मजेदार हाइपोथेसिस है। ये भी सच है, ये बात भी सच है, ऐसा नहीं है कि नहीं है, ये बात, ये बातें भी सच है। ये तो तगड़ा, मतलब स्पीसीज डाइवर्सिटी बढ़ने का कारण ये है, वहां पे बढ़ रहा है स्पीसीज डाइवर्सिटी, ठीक है। Less seasonal variation, more solar radiation से क्या होगा, स्पीसीज डाइवर्सिटी घटेगा नहीं, जितना है उतना मेंटेन रहेगा। समझ रहे मैं क्या कह रहा हूँ? बढ़ने का कारण तो फर्स्ट वाला है, क्योंकि कंपटीशन लगता है तो नीचे स्पेशलाइजेशन होता है, और इतना स्पेशलाइज्ड कि अब वो नौकर चाकर आपस में बात तक नहीं करते हैं, इंटरब्रीडिंग खत्म। इतना अलग हो गए एक ही स्पीसीज के मेंबर, इंटरब्रीडिंग पॉसिबल नहीं रहा, अब अलग स्पीसीज का मेंबर बन गया, हो गया इवोल्यूशन, ठीक है। तो ये था सारी बायोम की कहानी, और अब आपका ये चैप्टर समाप्त होता है। लेकिन कल मैं इस चैप्टर से रिलेटेड कुछ स्पेशल पॉइंट डील करूंगा, और वो बताने के बाद मैं आपके मॉड्यूल का डिस्कशन कर लूंगा कल ही, ठीक है। तो कल स्पीसीज एरिया रिलेशन सब भी पढ़ना है, ठीक है। मैं आपको आज होमवर्क भेज देता हूँ, ठीक है। चलिए, इससे पहले आपको मैं बता दूं एनसीईआरटी में अब क्या-क्या बचा है, आपको क्या-क्या पढ़ लेना है। आज आप एनसीईआरटी पेज नंबर 220 पर आएंगे और वहां से पढ़ते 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 आ जाएंगे पेज नंबर 221। यहां से पढ़ना शुरू करेंगे आप, कहां से? हेडिंग तेरह, थर्टीन पॉइंट वन से, और यहां पे पढ़ लेंगे हेडिंग 13.1.1 तक, 1 के ऊपर तक। ये तो पढ़ेंगे ही सही, फिर बता रहा हूं आगे। फिर आ जाना है पेज नंबर 261 से पेज नंबर 262, और यहां पर आप पढ़ेंगे एक क्वेश्चन होगा लास्ट पैराग्राफ, लास्ट पैराग्राफ से पढ़ना शुरू करेंगे, और यहां पर स्पीसीज एरिया रिलेशनशिप के पहले तक पढ़ लेंगे।
स्पीसीज एरिया रिलेशन के पहले तक इतना पढ़ के आइए, फिर मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में। इतना कर लीजिएगा, आपका इकोलॉजी का 50% पार्ट समाप्त हो चुका है, more than 50% part first chapter में, क्योंकि इसमें मैंने बहुत बातें की है, बहुत बातें की है। इकोसिस्टम की बातें कर ली मैंने, Biodiversity की कई सारी बातें कर ली है, कुछ पॉल्यूशन की भी बातें कर ली है, मतलब आपका एक बेस तैयार हो चुका है इकोलॉजी का। अब यूँ मानो कि 40% चीजें ही बची है, बहुत जल्द ये चैप्टर, ये पूरा यूनिट समाप्त होगा बहुत जल्द, ठीक है। लेकिन मैं इस यूनिट में चैप्टर वाइज टेस्ट लूँगा ही लूँगा, और लास्ट में जब ये पूरा यूनिट समाप्त हो जाएगा तो पूरा यूनिट मिला के एक कॉमन टेस्ट लूँगा इकोलॉजी का, क्योंकि ये नीट का सबसे ज्यादा स्कोरिंग टॉपिक रहा है, पूरे बायोलॉजी का सबसे स्कोरिंग टॉपिक इकोलॉजी है, ठीक है, इसलिए इसका एक कॉमन टेस्ट भी लेंगे हम। चलिए फिर मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में, बाय बाय, टेक केयर।